Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 17 March 2021। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। बिफोर that ये इन्फॉर्मेशन है last mile leap test series के बारे में, जो कि 22 March से स्टार्ट होने वाली है। इसमें टोटल 50 टेस्ट होने हैं, जिसमें 5 सी सैट के टेस्ट भी इंक्लूडेड होंगे। NCERT six to twelfth book wise chapter wise test provide करवाया जाएगा। उड़ान और उड़ान प्लस का जो मटेरियल है वो भी इसमें अवेलेबल होगा। बाकी कोई फर्दर डिटेल चाहते हैं तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल प्रोजेक्ट रिहैब के बारे में है। जानते हैं ये क्या है। अभी हाल ही में Khadi and village industries commission ने एक बहुत ही यूनिक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। नाम है प्रोजेक्ट रिहैब। फुल फॉर्म है reducing elephant human attack using bees. देखिए, मधुमक्खियों की आवाज़ डेफिनेटली जो हाथी होते हैं वो पहचानते हैं, उन्हें पता भी होता है कि ये जीव काटेंगे। तो अगर कहीं पर मधुमक्खियां होती हैं तो हाथी वहां जाना पसंद नहीं करते। इसी चीज का इस्तेमाल किया जा रहा है एलिफेंट ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड करने के लिए। इस प्रोजेक्ट के तहत बी बॉक्सेस इंस्टॉल किए जाएंगे, उनकी एक फेंसिंग तैयार कर दी जाएगी जहां कहीं पर भी हाथी बहुतायत मात्रा में रहते हैं और अगर कोई ह्यूमन सेटलमेंट भी है तो। उद्देश्य बिल्कुल ये है कि बी फेंसेस का निर्माण करके हम ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट से बच सकें और लोगों की जो जान जाती है उसमें भी कमी आएगी। कई बार इस अटैक के चलते हाथियों की जान चली जाती है, हम उसे भी अवॉइड कर सकें। इसे लॉन्च कहाँ किया गया? नागरहोल नेशनल पार्क, जो कि कर्नाटका में सिचुएटेड है, वहां पर 4 जगहों पर बी बॉक्सेस का इस्तेमाल करके फेंसिंग की गई ताकि हम देख सकें कि हाथी इसके नज़दीक आ रहे हैं अथवा नहीं आ रहे हैं, ये काम करेगा कि नहीं करेगा। ये हमारे सदर्न India का मैप है। यहाँ पर आपको कर्नाटका में दिखेगा नागरहोल नेशनल पार्क और बिल्कुल इसके नज़दीक में यहाँ पर आपको बंदीपुर नेशनल पार्क भी दिख जाएगा। देखिए, केवीआईसी का ही एक मिशन है नेशनल हनी मिशन, उसके एक सब मिशन के तहत इस प्रोजेक्ट रिहैब को चलाया गया है। बात करते हैं नागरहोल नेशनल पार्क के बारे में। इसे राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी पुकारा जाता है। 1955 में इन्हें अपॉइंटमेंट मिला था वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पर, मतलब इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था। 1988 में इनका प्रमोशन कर दिया गया और ये बन गए नेशनल पार्क। 1988 में ये नेशनल पार्क बनता है और 1999 में इन्हें शामिल कर लिया गया प्रोजेक्ट टाइगर के तहत और ये बन गया भारत का थर्टी सेवेंथ टाइगर रिजर्व। वर्तमान में भारत में 51 टाइगर रिजर्व हैं। अगर आप इसकी लोकेशन देखेंगे तो ये आपको वेस्टर्न घाट में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के एक पार्ट के तौर पर दिख जाएगा। अब नागरहोल नेशनल पार्क को नागरहोल कहते क्यों हैं?
एक्चुअली में नागरहोल एक रिवर है जो इस पार्क से होकर फ्लो करती है, बाद में ये जाकर काबिनी नदी में मिल जाती है। ये जो काबिनी नदी है ये नागरहोल नेशनल पार्क और बंदीपुर नेशनल पार्क के बीच में बाउंड्री भी क्रिएट करती है। देखिए ये बंदीपुर नेशनल पार्क की लोकेशन दिखाई गई है, यहाँ पर नागरहोल की, तो इसके बीच की बाउंड्री बनाती है ये काबिनी रिवर। यहाँ नेशनल की स्पेलिंग गलत है, आप इसे सही कर सकते हैं, N A T I O N A L, ठीक है। फ्लोरा की बात करें तो यहाँ पर आपको मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट जिसमें प्रोमिनेंटली टीक और रोजवुड के पेड़ मिल जाएंगे। फौना की बात करें तो कई सारे जीव आपको यहाँ पे मिलते हैं, लाइक एशियन एलिफेंट, चीतल जिन्हें आप स्पॉटेड डियर कह सकते हैं, Indian mouse deer, gaur, stripe necked and ruby mongoose, grey langur, bonnet macaque, Asian wild dogs, leopard, tiger, sloth bear और कई सारे जीव आपको यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पर बात करते हैं नेशनल हनी मिशन की। इसे केवीआईसी ने स्टार्ट किया है, Khadi and village industries commission ने। उद्देश्य ये है कि रूरल लेवल पे जो लोग काम करते हैं वो हनी बी का जो प्रोडक्शन है उसे बेहतर करें ताकि हनी ज़्यादा पैदा किया जा सके। इससे वहाँ पर जो यंगस्टर्स हैं वो एम्प्लॉयड होंगे, हनी बी हैबिटेट भी कंजर्व होगा और जो हमारे पास कैपेसिटी है हम उसे टैप करके ज़्यादा उसका इस्तेमाल कर पाएंगे। बी कीपिंग जो है उसे भी हम प्रमोट कर सकेंगे, जिसके ज़रिए जो क्रॉप की प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ेगी, क्योंकि हनी बीज पॉलिनेशन में काफ़ी बढ़िया रोल प्ले करते हैं। केवीआईसी के बारे में बात करें तो एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, मतलब इसके लिए एक कानून आया होगा। उस कानून का नाम था Khadi and village industries commission act. आया कब था? 1956 में। इनको काम दिया गया है कि ये प्लानिंग, प्रमोशन, ऑर्गेनाइजेशन और इम्प्लीमेंटेशन जो भी प्रोग्राम्स चल रहे हैं खादी और विलेज इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट के लिए उसको देखेंगे रूरल एरियाज में। एट द सेम टाइम जो बाकी के एजेंसीज हैं उनके साथ भी कोऑर्डिनेट करेंगे। ये ministry of micro small and medium enterprises के तहत काम करते हैं। आई रिपीट, केवीआईसी वर्क करता है ministry of micro small and medium enterprises के तहत। हमारा next article great Indian bustard के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में ये कहा कि वो प्रायोरिटी बेसिस पर एग्जामिन करेंगे क्या कि राजस्थान और गुजरात के नेचुरल हैबिटेट में जो कोई भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड रहते हैं वहां पर जो ओवरहेड पावर केबल्स हैं, जो खंभों पे बिजली के तार जाते हैं, क्या उन्हें अगर हम जमीन के अंदर से लेकर जाएं, रिप्लेस कर दें, तो क्या ये बेहतर रहेगा? क्योंकि इन तारों की वजह से कई बार ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का एक्सीडेंट हो जाता है और उनकी मौत हो जाती है, तो हम इन डेथ्स को रोक सकते हैं। इस जीव का साइंटिफिक नेम है Ardeotis nigriceps. Great Indian bustard दुनिया की कुछ बहुत ही भारी उड़ने वाले पक्षियों में से एक है। ये ड्राई ग्रासलैंड और स्क्रब लैंड में रहना पसंद करता है इंडियन सब कॉन्टिनेंट के। हैबिटेट की बात करें तो India में ये आपको राजस्थान और गुजरात में मिलेगा predominantly. At the same time इनकी कुछ पॉपुलेशन आपको महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी दिख जाएगी। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड डिक्लेयर किया गया है। वहीं साइट्स में अपेंडिक्स वन में रखा गया है। वाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के शेड्यूल वन में रखा गया है।
इनके प्रोटेक्टेड एरियाज की बात करें जहां जहां पर इनको प्रोटेक्ट किया जाता है, desert national park sanctuary Rajasthan में, Rollapadu wildlife sanctuary Andhra Pradesh में, करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश। देखिए कई सारे रिकवरी प्रोग्राम्स चलते हैं जीवों को बचाने के लिए। तो जो एक रिकवरी प्रोग्राम है integrated development of wildlife habitat ministry of environment and forest का है, उसमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक स्पीसीज है जिसे हम रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी स्टार्ट किया गया था स्टेट ऑफ राजस्थान के द्वारा, ताकि हम ऐसे एरियाज की फेंसिंग कर सकें जहां पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पाए जाते हैं और उनकी संख्या को डिक्रीज होने से रोक सकें। थ्रेट क्या है इनका? नेचुरल हैबिटेट लगातार खत्म हो रहा है, पावर ट्रांसमिशन लाइन से कई बार ये टकरा जाते हैं जिससे इनकी मौत हो जाती है, माइनिंग की वजह से भी इनका जो एरिया है वो डिसरप्ट हो रहा है और कई बार विंड टर्बाइंस की वजह से भी एक्सीडेंट होने से इनकी मौत होती है। ये सारी बातें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सिप्री प्रोजेक्ट के बारे में है। स्वीडन का एक थिंक टैंक है, नाम है Stockholm International Peace Research Institute, short form में आप इसे सिप्री भी कह सकते हैं। अभी हाल ही में उन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश की जिसका टाइटल था trends in international arm arms transfer report. इस रिपोर्ट में वो बता रहे हैं कि ग्लोबल ट्रेंड क्या चल रहा है हथियारों के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का। यहां पर एक अच्छी खबर है, वो ये है कि भारत का जो आर्म इंपोर्ट है वो 33% तक कम हो गया है। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे पास अब हथियारों की कमी होगी, rather make in India project के तहत भारत में कई सारे डिफेंस इक्विपमेंट अब इंडिजीनियसली डेवलप किए जा रहे हैं, इसीलिए जो हमारी इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंसी है वो धीमे-धीमे कम हो रही है। अगर आप 2011 से 15 के बीच में जो कुछ भी हमारा इंपोर्ट हुआ उसको कंपेयर करें 2016 से बीच के बीच के इंपोर्ट को, तो इसमें 33% की कमी देखने को मिल रही है। इसके बावजूद भारत दुनिया में हथियारों का सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर बना हुआ है। पहला दर्जा अभी भी सऊदी अरेबिया के पास है। India का जो आर्म्स इंपोर्ट है उसमें कौन तीन हायर एक्सपोर्टर हैं जो भारत को एक्सपोर्ट करते हैं 2016 के बीच में? हम सबसे ज्यादा इंपोर्ट करते हैं रशिया से, जो कि ट्रेडिशनली हमारा हथियारों का एक बहुत अच्छा पार्टनर रहा है। 49% इंपोर्ट हमारा रशिया से होता है, फ्रांस 18% और इसराइल 13%। India का जो आर्म एक्सपोर्ट है, मतलब अब धीमे-धीमे हम कुछ जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं उनको एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर रहे हैं, वो अभी भी बहुत कम है। इट इज़ जस्ट 0.2%। जो ग्लोबल शेयर है आर्म एक्सपोर्ट का, उसमें हमारा हिस्सा 0.2% का है।
और पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में ये शेयर बढ़ेगा। बात करते हैं Stockholm International Peace Research Institute के बारे में। ये एक थिंक टैंक है, इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है, जो कि कॉन्फ्लिक्ट, आर्मामेंट, आर्म कंट्रोल और डिसआर्मामेंट के मुद्दों पर अपना ओपिनियन रखता है, रिसर्च करता है। 1966 में स्वीडन के स्टॉकहोम में इनको स्टैब्लिश किया गया था। ये डेटा एनालिसिस और रिकमेंडेशंस ग्रांट करते हैं जो भी इनके पास सोर्सेस अवेलेबल हैं, ओपन सोर्सेस पॉलिसी मेकर्स की, रिसर्चर्स की, मीडिया हाउसेस की, या फिर जो लोग इंटरेस्टेड लोग हैं, जो डेटा उनके पास जाता है उसी के बेसिस पे एनालाइज करके ये अपनी रिपोर्ट पब्लिश करते हैं। ये सारी बातें सिपरी रिपोर्ट के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बारालाचा ला पास के बारे में है। बारालाचा ला कह लीजिए या पास कह लीजिए, ला और पास एक ही होता है। पहली बार बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने काम करना स्टार्ट किया है। यहां पर देखिए जो बारालाचा ला का एरिया है उसे जो हिमाचल प्रदेश को लेह जो लद्दाख में सिचुएटेड है उससे जोड़ता है। इस रोड को थोड़ा बाद में खोलना था, अभी पहले ही खोल दिया गया, दैट्स वाई ये न्यूज में आया। मैप में आप देखिए यहां पर ये है बारालाचा ला और इसके जस्ट नॉर्थ में आपको मिलेगा लेह जो कि लद्दाख में पड़ता है। ठीक है, यहां पर आपको हिमाचल प्रदेश दिख रहा है। इसके नदर्न पार्ट में लाहौल डिस्ट्रिक्ट है, वहां से एक हाईवे जाता है जिसे लेह मनाली हाईवे कहा जाता है। वो हाईवे इसी बारालाचा ला से होकर जाता है। इसके नीचे आपको इमिस ला दिखेगा, यहाँ पर शिपकिला है, इसके नॉर्थ में तांगलांग ला है, खारदुंग ला यहाँ पर है, यहाँ पर चांगला, यहाँ पर जोजिला है, ये काराकोरम, अगहिल, ये है बुर्जीला, यहाँ पर पीर पंजाल है, ये है बनिहाल। ये कुछ लोकेशंस यहाँ पर दिखाई गई हैं। ये एक वाटर डिवाइड की तरह भी वर्क करता है भागा रिवर और युनाम रिवर के बीच में। देखिए जिस हाईवे की हम बात कर रहे थे वो ये है, यहाँ से देखिए ये पूरा हिमाचल प्रदेश से होते हुए लेह तक जाता है और यहाँ सेंटर में आपको बारालाचा ला मिलता है। भागा रिवर की बात करें तो भागा रिवर चिनाब की एक ट्रिब्यूटरी है जो कि सूर्यताल से ओरिजिनेट होती है। सूर्यताल जो लेक है वो इस पास से थोड़ी ही दूरी पर सिचुएटेड है। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो भावना के बारे में है। पॉलिटिकल रीजंस की वजह से भावना न्यूज में है, तो पॉलिटिकल रीजंस को किनारे करते हैं और बात करते हैं भावना के ऊपर। देखिए भावना एक थिएटर परफॉर्मेंस है, ड्रामेटिक फॉर्म ऑफ एंटरटेनमेंट है, जहां पर वैष्णवाइट फेथ से जुड़े हुए जो स्पिरिचुअल एलिमेंट्स हैं उनको कन्वे किया जाता है। यहां पर अंकिया नाट का प्रेजेंटेशन किया जाता है। अंकिया नाट एक प्ले है। अंकिया नाट का जो प्ले परफॉर्म किया जाता है इस पूरे सिनेरियो को भावना कहा जाता है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए अंकिया नाट और भावना में। अंकिया नाट वो प्ले है जो भावना में परफॉर्म किया जाता है। इसे शुरू किया गया था सेंट श्रीमंत शंकर देव जी के द्वारा लगभग 500 साल पहले। यहां पर आपको आसाम, बंगाल, उड़ीसा, मथुरा और वृंदावन सभी के कल्चरल एलिमेंट्स दिख जाएंगे।
इस भावना में एक सूत्रधार होते हैं जो कहानी को नरेट करते हैं। नरेशन पहले संस्कृत में होता है, बाद में वो या तो ब्रजबोली में या फिर असमीज लैंग्वेज में नरेट किया जाता है। शंकर देव जी के बारे में बात करें तो वो शुरू में अपनी जो भी राइटिंग्स होती थी उनको प्रोज के फॉर्म में संस्कृत में लिखते थे, लेकिन बाद में उन्होंने असमीज और ब्रजावली यानी कि ब्रज भाषा का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया अपने कई सारे आर्ट फॉर्म्स में, लाइक भावना, ये एक माइथोलॉजिकल थिएटर परफॉर्मेंस है, भोरगीत ये एक स्पिरिचुअल म्यूजिक है, मोनास्टिक डांसेस जो बाद में क्लासिकल डांस सत्तरिया में कन्वर्ट हो गए। आज ये हमारे आठ क्लासिकल डांस में से भी एक है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गुरु चेमनचेरी कुन्हीरमन नैयर के बारे में है। अभी हाल ही में गुरु चेमनचेरी कुन्हीरमन नैयर जी का देहावसान हुआ, जिन्हें 2017 में पद्मश्री से भी नवाजा गया था। देहावसान के समय इनकी उम्र 104 वर्ष थी। चेनमचेरी कुन्हीरमन नैयर जी, जिन्हें पॉपुलरली गुरु चेनमचेरी के नाम से भी पुकारा जाता है, इनका जन्म 1916 में हुआ था और एक बहुत ही लंबी आयु के साथ 2021 में इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कथकली के एक्टर रहे थे। कथकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासिकल डांस है India का, जो कि केरला से एसोसिएटेड है। इन्होंने नॉर्थ केरला में भरतनाट्यम को भी पॉपुलराइज करने में एक की रोल प्ले किया। इन्होंने एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया था 1945 में, जिसका नाम था भारतीय नाट्य कलालयम। इसे कन्नूर में इन्होंने स्टैब्लिश किया था और बाद में एक छेलिया कथकली विद्यालयम भी स्टैब्लिश किया गया था 1983 में इनके द्वारा। गुरु चेनमचेरी को 2017 में पद्मश्री से नवाजा गया था। कथकली के बारे में बात करें तो ये आठ क्लासिकल डांसेस में से एक है जिसमें आपको डांस, म्यूजिक और एक्टिंग की एक ब्लेंडिंग यानी कि मिक्सचर मिलेगा। यहाँ पे Indian epics like Ramayan, Mahabharata के जो भी इवेंट्स हैं उनका ड्रामेटिक परफॉर्मेंस किया जाता है in the form of dance. कई सारे कैरेक्टर्स होते हैं लाइक किंग, गॉड्स, डेमन्स। एक वोकलिस्ट होते हैं जो कहानी को नरेट करते हैं, एक प्रिकशनिस्ट होते हैं, ये ताल वादक होते हैं जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं। काफ़ी ज़्यादा मेकअप का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही स्टनिंग कॉस्ट्यूम होता है, एलोबरेटेड मास्क होता है, बहुत बड़ी स्कर्ट होती है और एक बड़ा सा हेडगियर भी होता होता है। ऐसा आप इमेज में देख सकते हैं, मेकअप, हेडगियर काफ़ी एलोबरेटेड होता है सब कुछ और खूबसूरत भी होता है। यहाँ पर कुछ जो कलर्स होते हैं उनका अपना मतलब होता है। लाइक अगर ग्रीन कलर फेस पर है तो वो नोबेलिटी को दिखाता है, कैरेक्टर अच्छा है। ब्लैक विकेटनेस को दिखाता है, कैरेक्टर बुरा है। रेड पैचेस अगर हैं तो वो रॉयल्टी और एविल का एक मिक्सचर दिखाता है। तो ये सारी बातें हमने कथकली के बारे में देख ली।
यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट है, आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है। प्रोजेक्ट रीहैब, इस प्रोजेक्ट के तहत बी बॉक्सेस इंस्टॉल किए जाएंगे फेंसिंग के तौर पर ताकि एलिफेंट अटैक को रोका जा सके। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है। बारालाचाला ये एक माउंटेन पास है जो कि डिस्प्यूटेड ट्राई पॉइंट जो बॉर्डर है इंडिया चाइना म्यांमार का, वहां पर आपको दिखेगा। Khadi and village industries commission statutory body है ministry of micro small and medium enterprises के तहत। कथकली आंध्र प्रदेश से एसोसिएटेड है। बताइए आपका जवाब क्या है? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में भी मेंशन करिएगा। बाकी जब आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करेंगे ओनली आईएएस के टेलीग्राम चैनल से तो वहां पर ये जवाब मेंशन किए गए होंगे। टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम में only IAS nothing else search करिए। एक लाख दो हजार से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, आप चैनल आइडेंटिफाई कर सकते हैं या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। तो चलिए आज के सेशन में यहीं पे रुकते हैं। Thank you very much.